मुंडियार के युवक की हत्या की घटना का पुलिस ने किया सफल अनावरण। प्रकाश में आए तीन अभियुक्त गिरफ्तार, आला कत्ल, तीन मोबाइल और नकदी तथा अन्य सामान बरामद। दिनांक 19 सितंबर 2022 को सरफराज अहमद पुत्र शाह मजुमदार अहमद ग्राम मुड़ियार थाना फूलपुर जनपद Azamgarh के भाई आदिल उर्फ शाहबाज, जो प्रॉपर्टी डीलर का काम करता था, गाड़ी से घर से निकला और रात में वापस नहीं आया। 20 सितंबर 2022 को शाहबाज की गाड़ी शाहगंज में अधजली हालत में पड़ी मिलने पर आवेदक द्वारा दिनांक 20 नौ 2022 को थाना फूलपुर पर गुमशुदगी दर्ज कराई गई। गुमशुदगी के आधार पर मोबाइल नंबर का सीडीआर निकालकर सर्विलांस टीम की मदद से सीडीआर का अवलोकन करके लोकेशन के आधार पर थाना क्षेत्र के आने जाने के विभिन्न संभावित रास्ते के लगभग 45 सीसीटीवी कैमरों का अवलोकन किया गया, जिसमें गाड़ी छिपते छिपाते जाते हुए दिखाई दे रही थी। गाड़ी छोड़े जाने मिलने के स्थान के आसपास लोगों से जानकारी किया गया तो गाड़ी लगभग रात दो बजे के आसपास घटना स्थल पर छोड़ा जाना बताया गया। सीसीटीवी कैमरे के फुटेज के आधार पर और मोबाइल लोकेशन के आधार पर और जांच से इस बात की पुष्टि हुई कि आदिल उर्फ शाहबाज की हत्या हुई है, जिसके आधार पर उक्त गुमशुदगी को तरमीम करके मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ सत्ताईस बटा बाईस धारा तीन सौ दो, दो सौ एक भारतीय दंड विधान बनाम करण सोनकर पुत्र राकेश सोनकर निवासी मुड़ियार रोड कस्बा फूलपुर, निसाल बिंद पुत्र रामलखन बिंद निवासी फूलपुर देहात थाना फूलपुर और शैलेश प्रजापति पुत्र रामचंद्र प्रजापति निवासी फूलपुर देहात थाना फूलपुर के पंजीकृत किया गया, जिसकी विवेचना प्रभारी निरीक्षक फूलपुर द्वारा ग्रहण कर विवेचना शुरू की गई। दिनांक 12/10/2022 को मुकदमा उपरोक्त से संबंधित उपरोक्त अभियुक्तों को मुड़ियार रोड क्रॉसिंग डगरा फूलपुर देहात के पास से पाँच बजकर दस मिनट पर गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी के बाद अभियुक्तों के बयान के आधार पर अभियुक्तों ने घटना को स्वीकार करते हुए घटना के क्रम को बताया गया, जो सीसीटीवी फुटेज और मोबाइल के लोकेशन से मेल खा रही थी। अभियुक्तों के द्वारा बताया गया कि घटना स्थल को निर्धारित करते हुए घटना स्थल का निरीक्षण किया गया। घटना स्थल से मृतक के पहने हुए कुर्ते के फटे हुए जेब का टुकड़ा और खून से लथपथ कपड़ा बरामद किया गया। अभियुक्तों की निशानदेही पर आला कत्ल शटर खोलने का हैंडल लोहे का खूनालूद बरामद किया गया। उक्त बरामदगी और बयान के आधार पर मुकदमा हाजा में धारा चार सौ चार बटा चौंतीस भारतीय दंड विधान की भी वृद्धि की गई। गिरफ्तार अभियुक्तों ने बताया कि दिनांक उन्नीस नौ दो हज़ार बाईस को हम तीनों लोग रात करीब नौ बजे क्रॉसिंग के पास खड़े थे तो फूलपुर की तरफ से शाहबाज उर्फ आदिल अपनी गाड़ी लाल रंग सीनेट कार नंबर यूपी पचास बी क्यू नौ सात आठ नौ से आकर तीनों लोगों के पास रुका और अपनी गाड़ी में बैठा लिया। पूर्व परिचित होने के नाते हम लोग गाड़ी में बैठ गए। जैसे ही लोहिया बालिका विद्यालय से सटे रोड की तरफ मोड़ कर गाड़ी रोक दिया और दो सौ रुपया दिया। शैलेश से एक अद्धा दारू की बोतल और पानी मंगवाया।
शैलेश जाकर दारू लेकर आया। हम चारों लोग गाड़ी से विजय सोनकर के प्लाट पर पहुंचे। वहां पर शराब पिए। नशा होने के बाद शाहबाज ने शैलेश और निशाल को गाड़ी के बाहर कर दिया और मेरे साथ गलत हरकत करने लगा। गलत काम करने के लिए प्रेशर करने लगा। जब ज़बरदस्ती किया तो पास में ही शटर खोलने की लोहे की हैंडल पड़ी थी, उसे उठाकर मैं उसके सिर पर मार दिया और गाड़ी का गेट खोलकर बाहर आया। शाहबाज भी बाहर आया और वहीं पर मुझसे मारपीट करने लगा और गिर गया। मैं कई बार सिर पर किया और खींचकर गाड़ी में हम तीनों लोग ले जाने लगे तो उसके कुर्ते का जेब फट गया। हम लोग गाड़ी में बैठा लिए। शाहबाज बेहोश हो गया। तब हम लोग योजना बनाकर उसको निपटाने की सोचकर बारी बारी से शटर वाले हैंडल से वार किए और वह लहूलुहान हो गया। निसाल गाड़ी चलाने लगा। हम लोग छिपते छिपाते योजना के मुताबिक गाड़ी समेत शव को लेकर इमिलिया घाट भरौठी सुल्तानपुर गोमती नदी पर पहुंचे। वहां चेक किया गया तो निशान मिटाने के लिए शाहबाज के पहने हुए कुर्ते की तलाश लिए तो जेब से नकदी रुपया मिला, जिसे हम लोग गिने तो कुल छब्बीस हजार रुपया था। शव को गाड़ी से निकालकर पुल से नदी की बीच धारा में फेंक दिया गया। मोबाइल और गाड़ी के कागजात भी उसी के साथ फेंक दिए। गाड़ी में काफ़ी खून गिरा था। उसी गाड़ी से हम लोग वापस निजामपुर जनपद जौनपुर पहुंचे, जहां निसाल के मामा का घर है। क्षेत्र देखा था। वहीं योजना के मुताबिक गाड़ी कूड़ा में डालकर जलाना था। गाड़ी खड़ी करके जलाने के लिए गाड़ी की टंकी से तेल निकालने की कोशिश की गई, लेकिन तेल नहीं निकल पाया। गाड़ी में पिछली सीट में आग लगा दिए। वहां से हम तीनों निसाल के मामा के घर पहुंचे और पूरे कपड़े में खून लगा था। मामा को दूसरी कहानी बताकर कपड़ा धुले और मामा से हाफ पैंट टी शर्ट लेकर पहन लिए। थोड़ी देर में सवेरा होने पर मामा के साथ शाहगंज आए और वहां पर बस स्टैंड के पास गारमेंट की दुकान से कपड़ा खरीदे और वहीं कपड़ा पहनकर मामा को वहीं से वापस कर दिए और आगे रेलवे क्रॉसिंग के पास दीवार के पास गिट्टी की तरफ पॉलीथीन से भरे कपड़े को फेंक दिया गया और हम लोग घर चले आए। शाहबाज से मिले पैसे में शेष पैसे खर्च हो गए। खून से लगा नोट ही बचा है। तीनों अभियुक्त द्वारा बताए गए अपराध क्रम में गुमशुदा व्यक्ति शाहबाज की हत्या कर शव को छिपाने के उद्देश्य से नदी के पुल से पानी के तेज बहाव में फेंक दिए जाने और गाड़ी को जलाकर साक्ष्य नष्ट करने की पुष्टि पर और मृतक के पास से छब्बीस हजार रुपया निकाल लेने के संबंध में भारतीय दंड विधान की धारा तीन सौ दो, दो सौ एक, चार सौ चार बटा चौंतीस का दंडनीय अपराध पाते हुए शाम पाँच बजकर दस मिनट पर हिरासत पुलिस में लिया गया। गिरफ्तार और बरामदगी करने वाली पुलिस टीम में प्रभारी निरीक्षक अनिल कुमार सिंह, थाना फूलपुर, जनपद Azamgarh, विवेचक मैं हमराह सर्विलांस टीम Azamgarh शामिल रहे।